मैं doctor G C Meena, associate professor political science, government PG college Bandikui. आज हम बात करेंगे शुक्राचार्य शुक्र नीति की। इस नीति का सार जो राजा दिन रात चिंतन करेगा वही राजभार को उठाने में समर्थ होगा। शुक्र नीति के समान दूसरी कोई नीति तीनों लोकों में नहीं है। व्यवहारवादी मनुष्यों के लिए शुक्र की नीति ही नीति है और बाकी सबको नीति, ऐसा शुक्राचार्य का मानना था। शुक्राचार्य और शुक्र नीति सार में प्राचीन भारत के राजनीतिक चिंतन में जिन व्यक्तियों को बहुत अधिक सम्मानपूर्ण स्थान प्राप्त है, निसंदेह उनमें एक नाम निश्चित रूप से शुक्राचार्य जी का है, जिन्हें शुक्र की नीति के नाम से या शुक्राचार्य नीति के नाम से ख्याति प्राप्त है। दंडी के दस कुमार चरित्रम में राजनीति शास्त्रकारों के नामों का जो उल्लेख है, उनमें सर्वप्रमुख स्थान शुक्राचार्य को दिया गया। प्राचीन भारतीय राजनीतिक चिंतन में भी, महाभारतकालीन स्थिति में भी शुक्र नीति सार की चर्चा की गई है। शुक्र नीति सार शुक्र का सर्वप्रति सर्वप्रसिद्ध ग्रंथ है और शुक्र नीति के रचनाकार के संबंध में विद्वानों में बहुत गहरा भेद भी है। शुक्र नीति के प्रारंभ घोषित किया गया कि भार्गव शुक्र का अपने शिष्यों को दिया गया उपदेश है या संदेश है, और एक अन्य संदर्भ में लेखक ने इसे भगवान ब्रह्मा द्वारा मनुष्य मात्र के यथार्थ रचित नीति सार का सारांश बताया। वस्तुतः इस स्थिति को स्वीकार कर पाना बड़ा कठिन है। कदाचित लेखक ने जानते हुए भी उसका भारतीय राजनीतिक चिंतन के क्षेत्र में आगामी काफी बाद में हुआ और अपनी रचना को अति प्राचीन काल की रचना जोड़ने का प्रयास किया और निसंदेह रूप से विषय वस्तु और विवेचन की शैली के आधार पर शुक्र नीति कौटिल्य के अर्थशास्त्र के बाद की रचना प्रतीत होती है। राजेंद्र लाल मित्र और डॉक्टर घोषाल ने उनकी रचना बारहवीं और सोलहवीं शताब्दी के मध्य मानी है। वस्तुस्थिति है कि इसका अधिकांश भाग ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दियों में लिखा गया, किंतु इसमें कुछ अंश चौदहवीं शताब्दी तक जुड़ता चला गया। शुक्र नीति में चार अध्याय और बाईस सौ श्लोक हैं ऐसा कहा गया है। इनमें पहले और दूसरे अध्याय में राजा, उसके महत्व और कर्तव्य, सामाजिक व्यवस्था, मंत्री, युवराज, राजा संबंधी विषयों का विवेचन किया गया। तीसरे अध्याय में साधारण नीति शास्त्र का विवेचन है, जिसका संबंध राजा और सभी से है। और चौथा जो अध्याय है उसमें सबसे अधिक लंबा है, जिसे मिश्र अथवा अर्थात विविध विषय प्रकरण नाम दिया गया।
मित्रों, उदासीनों, शत्रुओं, आय स्रोत और राज्य, क्षेत्र, विज्ञान और कलाएँ मनुष्यों के कर्तव्य, वृक्ष लगाना, कुएँ खुदवाना, न्याय व्यवस्था, सेना आदि विषयों का विवेचन है। और इस प्रकार शुक्र नीति में शासन कला में कहीं अधिक विषय सामग्री है। इसमें सदाचरण और संपूर्ण नैतिकता का विवेचन है। और शासन काल में तो उसका एक अंग मात्र है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र था, जिसे चाणक्य नीति शास्त्र भी कहा गया, राज्य और शासन में लिखे ग्रंथों में शुक्र नीति का महत्व अन्य सभी ग्रंथों से बढ़कर है। डॉक्टर बेनी प्रसाद ने एक स्थान पर लिखा कि सोमदेव सूरी के बाद शासन पर लिखे गए हिंदू ग्रंथों में यह सबसे अधिक महत्वपूर्ण था। और स्वयं शुक्र ने घोषित किया उसका ग्रंथ राजा और दूसरों के हितार्थ लिखा गया। शुक्र नीति की विषय वस्तु के बारे में स्वयं शुक्र ने अभिमानपूर्वक लिखा, इस नीति सार का जो राजा दिन रात चिंतन करेगा, वही राजभार को उठाने में समर्थ होगा। और शुक्र नीति के समान दूसरी कोई नीति तीनों लोकों में नहीं है। व्यवहार मनुष्यों के लिए शुक्र की ही नीति है, बाकी सबको नीति है। शुक्र नीति इस विषय पर बाद में लिखे गए ग्रंथों की तुलना में अपनी एक मौलिकता लिए हुई है और विभिन्न बातों के संबंध में विचारों की स्वतंत्रता के कारण अन्य ग्रंथों से भिन्न भी है। शुक्र के अभिमान सूचक कथन में कुछ सत्य अवश्य है। प्रोफेसर अल्तेकर के शब्दों में प्राचीन भारतीय राज्य शास्त्र के अध्ययन की दृष्टि से शुक्र नीति बड़ी उपयोगी है और अन्य ग्रंथों के समान इसमें राज्य और शासन तंत्र का सैद्धांतिक विवेचन किया गया। परंतु इनमें शासन व्यवस्था का जैसा सुंदर विवरण है, वैसे अर्थशास्त्र की बात किसी अन्य ग्रंथ में नहीं है। दंड नीति या नीति शास्त्र राजनीति विचारों के महत्व के रूप में कामंदे की भांति शुक्र ने चार विधाएँ मानी। आन्वीक्षिकी, त्रयी, वार्ता और दंड नीति। ये चार विधाएँ मनुष्यों के योगक्षेम के लिए आवश्यक है। अतः राजा को इन चारों ही विधाओं का सदा अभ्यास करना चाहिए। आन्वीक्षिकी में न्यायशास्त्र और वेदांत आदि हैं। त्रयी में धर्म, अर्थ और कामना और मोक्ष है। अर्थ और अनर्थ वार्ता में है और न्याय और अन्याय दंड नीति में आते हैं। दुष्टों के दमन को दंड कहते हैं। इस कारण राजा दंड रूप है और राजा की नीति दंड नीति है। शुक्र नीति के अनुसार ज्ञान की अन्य शाखाएँ जीवन के किसी विशेष पक्ष से संबंधित हैं। उनकी उपयोगिता और महत्व सीमित है। इसके विपरीत दंड नीति या नीति शास्त्र ज्ञान की वह शाखा है जो स्वयं में पूर्ण और स्वायत्त है। दंड नीति की पूर्णता इस तथ्य से स्पष्ट है कि सभी लोगों के उत्थान और सामाजिक व्यवस्था को सुरक्षित रखने के उपाय दंड नीति या नीति शास्त्र की परिधि में आते हैं। और शुक्र नीति के अनुसार ज्ञान की शाखाएँ राजनीतिक ज्ञान के अधीन है। धर्म, अर्थ और काम का मूल आधार मोक्ष को सुनिश्चित करने वाला दंड दंड नीति या नीति शास्त्र को माना जा सकता। शुक्र के अनुसार राजा को बड़े परिश्रम से नीति शास्त्र का अध्ययन करना चाहिए और प्रजा का पालन, दुष्टों का नाश, ये दोनों राजा के परम धर्म।
इन दोनों का पालन नीति के बिना नहीं हो सकता। जैसे देहधारियों के लिए भोजन की जीना के बिना जीना असंभव है, वैसे इस नीति के बिना संपूर्ण लोक का व्यवहार स्थित नहीं हो सकता। और राजा को अपने हित के उद्देश्य से ऐसी नीति को अवलंब करना चाहिए जिससे सारा राष्ट्र बिना प्रेरणा के राज्य और राजा के हित में तत्पर हो जाए। अब देखेंगे राजा के सप्तांग सिद्धांतों की बात शुक्र नीति में की है और प्राचीन भारत के राजनीतिक चिंतन में राज्य के प्रसंग में सप्तांग सिद्धांत को मान्यता प्राप्त रही। और शुक्र नीति सार में भी सप्तांग सिद्धांत का उल्लेख किया है। और शुक्र के अनुसार राज्य के सात जो अंग है, राजा, मंत्री, मित्र, कोष, राष्ट्र, दुर्ग और सेना। शुक्र नीति की बात यह है कि साव्य सिद्धांत को अपनाते हुए एक स्थान पर राज्य की तुलना मानव शरीर से करते हुए सात अंगों को राज्य रूपी मानव शरीर का अंग बताया गया। और इन सात अंगों में राजा प्रधान है, उसकी स्थिति मस्तक के समान है और मंत्री आँखें, मित्र कान और कोष, मुख सेना, मनु, दुर्ग दोनों हाथ और राष्ट्र राज्य रूपी शरीर के पैर। राज्य के संबंध में साव्य धारणा को अपनाते हुए शुक्र नीति में एक स्थान पर राज्य की तुलना वृक्ष से की गई और राज्य रूपी इस वृक्ष का मूल राजा होता है और मंत्री स्कंद डाले होती है, सेनापति वर्ग शाखाएँ और सेना पल्लव है और प्रजा फूल और पृथ्वी के भाग, फल और भूमि बीज है। डॉक्टर घोषाल ने शुक्र द्वारा अपनाई गई साव्य धारणा के संबंध में लिखते हैं कि एक लेखक ने राज्य के शरीर और वृक्ष की जो उपमाएँ दी है, इसे स्पष्ट है कि पूर्व आचार्यों की अपेक्षा अखंडता व अंतर के सिद्धांतों पर आधारित आंगिक एकता को अधिक अच्छे रूप में समझा जा सकता है, उसके महत्व को दर्शाया जा सकता है। ये शुक्र नीति थी, इसलिए शुक्र नीति के बारे में इसलिए कहा गया कि ये नीति का सार है और जो राजा रात दिन चिंतन करेगा वही राजभार को उठाने में समर्थ होगा। शुक्र नीति के समान दूसरी कोई नीति तीनों लोकों में नहीं है, इसलिए शुक्र की नीति को ही नीति माना गया है, बाकी सबको कुनीति माना गया है। ऐसा प्राचीन भारतीय वेद शास्त्रों में उल्लेख किया गया है। ये शुक्राचार्य की शुक्र नीति सार था। अब हम देखेंगे <clears throat> कि शुक्राचार्य ने जो राज्य के सप्तांग सिद्धांतों की जो बात की थी और गोसाल ने भी उसको स्पष्ट करते हुए कहा था कि अखंडता और अंतर के सिद्धांतों पर आधारित जो आंगिक एकता है उसको अच्छे रूपों से समझा जा सकता है, उसको महत्व को भी दर्शाया जा सकता है। नेक्स्ट।